Hello everyone, welcome to Being a Best Teacher YouTube channel. In this lecture, we are going to understand about the topic metaphysics, epistemology and axiology. And देखिए, तीनों की हम बात करें तो सबसे पहले समझ लेते हैं तीनों टर्म्स क्या हैं। ब्रांचेस हैं philosophy की, राइट। यहाँ पे अगर हम ब्रांचेस की बात करते हैं तो इस तरीके से 7 ब्रांचेस हैं। उसी के अंदर फर्स्ट 3 ब्रांचेस होती हैं एक्सियोलॉजी, Metaphysics एंड Epistemology. ठीक है, इन तीनों के बारे में ही ब्रीफ में हमें समझना है। सो स्टार्टिंग विद एक्सियोलॉजी, देखिए एक्सियोलॉजी यहाँ पे ब्रांच है philosophy की, ऑलरेडी हमने पढ़ा। ये कंसर्न्ड करता है वैल्यूज के साथ, राइट। एंड वैल्यूज की भी हम बात करें तो दो तरह के सब डिविजन्स हैं, 2 major sub divisions of values. पहला है एथिक्स और दूसरा है एस्थेटिक्स, राइट। एथिक्स की अगर हम यहाँ पे देखिए बात करें तो ये बेसिकली है कि क्या चीज़ सही है, क्या गलत है, राइट। क्या डिसीजन सही है, क्या गलत है, क्या अप्रूव होना चाहिए, क्या डिसअप्रूव होना चाहिए, राइट। जैसे कि एक बच्चा जो है कोई गलती करता है, राइट, तो उसको पता होना चाहिए कि भाई हाँ मैंने कुछ बैड चीज करी है, ठीक है, और इसलिए जो है मुझे सामने से डांट पड़ी है, राइट। और गुड में भी उसको समझना चाहिए कि भाई अगर मुझे किसी चीज़ के लिए शाबाशी मिली है तो डेफिनेटली मैंने कोई गुड बिहेवियर किया है। हम कैटेगराइज कर सकते हैं जैसे कि गुड चीज़ें हम बच्चों को सिखाते हैं, ट्रूथफुलनेस, ऑनेस्टी, पीसफुल रहना and other good habits. Bad की आप बात कर सकते हैं कि चोरी नहीं करना, झूठ नहीं बोलना, ठीक है, तो इस तरीके की ये बैड के साथ एथिक्स काउंट हो जाएंगे, राइट। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं तो एस्थेटिक की। देखिए एस्थेटिक इंक्वायर करता है नेचर के बारे में कि क्या चीज़ ब्यूटीफुल है और क्या अगली है, और ऐसा ब्यूटीफुल है तो क्यों है, अगली है तो क्यों है, मतलब why it is so, right. यहाँ पे देखिए एक्सियोलॉजी मेन सोर्स है एजुकेशन के एम्स का, राइट। और जितने भी एजुकेशन और उसकी फॉर्म्स देखते हैं स्कूल्स वगैरह हम, तो यहाँ पे सब में वैल्यूज ऑफ लाइफ से कंसर्न्ड होते हैं, राइट। आपने देखा होगा एक सब्जेक्ट वैल्यू एजुकेशन वो तो हर स्कूल में ही डेफिनेटली होता है, राइट। और देखिए इन वैल्यूज को बच्चों के अंदर डालने में और उनका डेवलपमेंट करने में, यानी कि उनका डेवलपमेंट और ट्रांसमिशन करने में टीचर का जो है एक एज अ एजेंट बहुत बड़ा रोल रहता है, चाहे उसको कॉन्शियसली बोले या अनकॉन्शियसली बोले, बट बहुत बड़ा रोल यहाँ पे टीचर प्ले करते हैं as an agent for transmission and development of values, right. Okay, अब बात करते हैं Metaphysics की। देखिए Metaphysics अगेन ब्रांच है philosophy की, ये यहाँ पे डील करता है नेचर ऑफ रियलिटी के साथ, राइट।
सबसे पहले बात करेंगे कि इसको डेवलप किसने किया। तो देखिए एरिस्टोटल जी ने यहाँ पे Metaphysics को डिस्कवर किया था, डेवलप किया था बेसिकली। और देखिए Metaphysics में बेसिकली हम जैसे पढ़ा नेचर ऑफ रियलिटी है, तो यही पता लगाते हैं कि रियल क्या है, एजुकेशन का रियल पर्पस क्या होना चाहिए, that is कि बच्चों को रियलिटी से, किससे, बच्चों को रियलिटी से अवगत कराना, रियलिटी बच्चों को बताना, ठीक है। यही यहाँ पे क्या होगा, यही यहाँ पे होगा main aim of education, right. यहाँ पे बच्चों को पर्पस बताना लाइफ की, कोई चीज है तो क्यों है, what is this, why I am here, right. कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो थोड़े से अनआंसरिंग होते हैं, ठीक है, उस तरह के क्वेश्चंस को रेज करना, राइट, कि मैं हूं तो क्यों हूं, राइट। सो इस तरह के क्वेश्चंस Metaphysics के अंदर आते हैं। इन शॉर्ट वर्ड्स अगर हम बात करें तो Metaphysics देखिए बेसिकली एक ऐसी philosophy है जो डील करती है एग्जिस्टेंस, ट्रुथ और नॉलेज के साथ, राइट। कोई चीज एग्जिस्ट करती है, क्या उसका अस्तित्व है, कितनी सत्य वो है, कितनी सच है और क्या उसका ज्ञान है, राइट। तो इस तरह की philosophy है, इस तरह की ब्रांच ऑफ philosophy है metaphysics. Okay, now coming to epistemology, right. So epistemology की बात करें तो जिस प्रकार से Metaphysics डील करता है नेचर ऑफ रियलिटी के साथ, तो एपिस्टेमोलॉजी डील करता है कि भाई रियलिटी की नॉलेज कितनी हमको है, ठीक है, नॉलेज ऑफ रियलिटी क्या है। यहाँ पे एपिस्टेमोलॉजी के अंदर आपको कुछ ऐसे लाइक क्वेश्चंस मिलेंगे जिनको आंसर करना होता है। How do we get knowledge, हमें ज्ञान किस प्रकार से मिलता है। How does a man know what is real, कैसे इंसान को पता चले कि क्या रियल है, ठीक है, सच क्या है, झूठ क्या है, right. Knowledge is of different types. यहाँ पे एपिस्टेमोलॉजी के अकॉर्डिंग फर्स्ट यहाँ पे है रिवील्ड नॉलेज। रिवील्ड नॉलेज जिससे जो कि कुछ आपको पता चले, लाइक सेंसेस से, ठीक है, आपको अपने सेंसेस से जो है बहुत चीजें रिवील होती हैं। जैसे कि मुझे पता है कि चाय के कप में, गरम चाय के कप में मुझे अपना हाथ नहीं डालना है, भाई डालूंगी तो फिर मेरा हाथ जल जाएगा। इसी प्रकार से अगर स्विच बोर्ड है वो ऑन है तो उसके अंदर फिंगर नहीं डालनी है, राइट। मुझे लाउड डीजे स्पीकर्स के पास नहीं जाना है, क्योंकि ये रिवील्ड कैसे हुई मुझे ये सब नॉलेज, तो ये रिवील्ड हुई मुझे कैसे, ये अपने सेंसेस के थ्रू, राइट। इंट्यूटिव नॉलेज, देखिए जब आपको आपकी गट फीलिंग कुछ बताती है, राइट। आपको जब अंदर से कुछ पता चलता है, let suppose आपका कोई दोस्त है जिसने आपसे एक साल से कोई बात नहीं की है, सडनली वो आपसे बात करने लगता है बहुत अच्छे से, दिन में 10-10 फोन उसके आते हैं, तो आपको इंट्यूशन आ जाता है डेफिनेटली इसको कुछ काम है, राइट। एक गट फीलिंग आपको अपनी बताती है। Then empirical knowledge. Empirical knowledge मतलब जो नॉलेज एक्सपीरियंस पे बेस्ड है। देखिए अक्सर बोला जाता है बड़े बूढ़ों को एम्पेरिकल नॉलेज बहुत होती है क्योंकि उन्होंने लाइफ में बहुत कुछ एक्सपीरियंस किया है, राइट। आगे बात करेंगे रैशनल नॉलेज। रैशनल नॉलेज वो नॉलेज जिसके पीछे कोई रीजन हो, राइट। अगर हमें पता है कि कोविड के टाइम में हमें मास्क पहनने हैं, राइट, ये नॉलेज मुझे है, तो उसके पीछे एक रीजन है कि भाई इससे क्या होगा, इससे मैं इन्फेक्शन से, वायरस से बच सकती हूँ, राइट। Then authoritative knowledge जो आपको अथॉरिटी से मिलती है। Let suppose मुझे पता है कि मुझे जो है रेड लाइट पे स्टॉप होना है, राइट, मुझे टेम्पल या गुरुद्वारा में विजिट करना है तो मुझे वहां पे अपने शूज को निकाल देना है, फिर अंदर जाना है, ठीक है। तो ऐसी नॉलेज कहाँ से, ऐसी नॉलेज अथॉरिटी से मिलती है। वहां पे गुरुद्वारा और टेम्पल की बात करें तो वहां की अथॉरिटी हो गई वहां के पंडित जी, राइट, बाबा जी। एंड यहाँ पे देखिए देश में बात करें तो रूल्स एंड रेगुलेशंस की वो अथॉरिटी कौन हो गई, गवर्नमेंट हो गई, राइट। तो इस तरह से जो है अथॉरिटेटिव नॉलेज जो मुझे अथॉरिटी से मिली है, राइट। तो ये होती है यहाँ पे एपिस्टेमोलॉजी। मैं उम्मीद करती हूँ Metaphysics, Epistemology और एक्सोलॉजी तीनों का मीनिंग आपको पता चला होगा। एंड ये क्या है, ये branches of philosophy है। ओवरऑल हमारे पास कुछ इस तरीके से 7 ब्रांचेस है जिसके अंदर हमें 3 के बारे में लिखना है, right. So that's it for this lecture. Hope to see you all in next lecture very soon. Thank you.